हे गाइस, welcome और welcome back to my channel. मैं हूं Shruti Mishra और आपका स्वागत करती हूं अगेन अपने चैनल पे। गाइस, जब भी हम स्किन केयर रूटीन फॉलो करते हैं, चाहे वो डे का हो या नाइट का, हम सब कुछ अपने फेस पे लगाते हैं, चाहे वो स्क्रब हो, टोनर हो, मॉइस्चराइज़र हो, सीरम हो, सब कुछ। लेकिन हम कभी भी अंडर आई क्रीम इन्वॉल्व नहीं करते, क्योंकि हम सोचते हैं कि क्या ज़रूरत। लेकिन आईज़ का एरिया होता है वो फेस में सबसे सेंसिटिव पार्ट होता है। होता ये है कि हमारी स्किन जो है इस तरफ तो क्लियर रहती है, लेकिन आईज़ के पास फाइन लाइंस देखने को मिल जाते हैं, डार्क सर्कल्स हो जाते हैं। और ऐसे में फेस चाहे जितना भी आप केयर करो, एक ए, फेस पे एजिंग इफेक्ट लगने लगता है। तो ऐसे में ज़रूरी होता है कि हम अंडर आई क्रीम ज़रूर यूज़ करें। और गाइस, जो मैं आज आप लोगों के लिए अंडर आई क्रीम लेके आई हूँ, ये है लोटस ब्रांड से हर्बल्स का Nutra eye rejuvenating and correcting eye gel, reduces under eye dark circles, wrinkles and crow feets. So guys, ये जो जेल है ये स्पेशली बना हुआ है डार्क सर्कल्स के लिए, रिंकल्स के लिए एंड क्रो फीट्स के लिए। अंडर आई क्रीम बहुत ही एक्सपेंसिव होती है, लेकिन ये मात्र 10 ग्राम की प्रोडक्ट क्वांटिटी के साथ आता है। इसका प्राइस थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ है। लाइफ इसकी थ्री ईयर्स की है, जो कि यूजली जो भी अंडर आई जेल्स आते हैं वो 500 600 रुपीज़ के आते हैं, लेकिन लोटस का ये बहुत ही अफोर्डेबल अंडर आई जेल है। बात करते हैं इसकी पैकेजिंग के बारे में, तो ये बहुत ही प्यारी सी कार्डबोर्ड बॉक्स में आता है। गोल्डन कलर का ये कार्डबोर्ड बॉक्स आपको मिल जाएगा। अंदर आपको एक छोटा सा क्यूट सा ट्यूब मिल जाएगा गोल्डन कलर का। एंड गाइज, इसमें जो नोज़ल है वो आपको इस तरीके का मिलेगा। कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं कि ये जेल फॉर्म में है। इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल वाइट इस ट्रांसपेरेंट जेल में है, जिसको आप लगा सकते हैं अपनी आइज़ के पास। ये एक से दो ड्रॉप लगता है और बहुत अच्छे से पूरी आई एरिया को कवर कर लेता है। फेस को वॉश करने के बाद, टोनर लगाने के बाद या जो भी आप यूज़ करते हैं, एट लास्ट आप इसको अपने आइज़ के पास लगा सकते हैं और डैप डैप करके अपनी आइज़ में इसको एब्जॉर्ब करा सकते हैं। इंग्रीडिएंट इसमें बताया गया है कि एक्टिव इंग्रीडिएंट्स में purified soy, biopeptides, hydrolysed wheat protein, vitamin A and E इसमें डाला गया है। हाइड्रोलाइज्ड वीट प्रोटीन जो होता है गाइस, वो फर्स्ट ऑफ ऑल आपके आइज़ की जो फाइन लाइंस है उसको कम करने में मदद करता है। बायोपेप्टाइड्स जो कि स्किन के डार्कनेस को कम करने में मदद करता है, आइज़ के पास जो डार्कनेस हो गई है उसे कम करने में मदद करता है। Vitamin A and E and rice bran, ये गाइस आपकी आइज़ एरिया को रेजुनेट करने में मदद करता है, नरिश करने में मदद करता है। जो एक क्रोज फीट आप लोग नहीं समझ पा रहे होंगे, तो जो लाइंस यहाँ पे आइज़ के पास हो जाती हैं ड्राइनेस की वजह से, स्किन को नरिश ना करने की वजह से, उसको क्रोज फीट कहते हैं। ये उसको भी कम करने में मदद करता है। ये आइज़ के चारों तरफ लगता है। बस ध्यान रखें कि ये आइज़ के अंदर बिल्कुल भी ना जाए, कोई भी प्रोडक्ट ऐसे कोई भी चीज़ आइज़ के अंदर नहीं जानी चाहिए। रिजल्ट के बारे में गाइस, ये क्रीम जो है गाइस थोड़ा सा स्लोली वर्क करती है, मतलब कि इसको आप जब पूरा ट्यूब आप लगा लोगे तब आपको थोड़ा बहुत डार्कनेस कम नज़र होती हुई आएगी। एकदम से ये डार्कनेस को कम नहीं करता। हाँ, मैं ये मानती हूँ कि स्किन थोड़ी सी आइज़ के पास नरिश ज़रूर फील होती है, लेकिन ये डार्कनेस पे उतना वर्क नहीं करता। हाँ, एक चीज़ मुझे इसको लगाने के बाद ये फील हुई कि स्किन थोड़ी सी आइज़ के पास थोड़ी सी टाइट सी फील होने लगती है, वो आपको पाँच से सात दिन में देखने को मिल जाएगा। आइज़ के पास जो स्किन लूज़ हो गई उसको ये टाइट बहुत अच्छे से करने में मदद करता है, लेकिन ये भी डिपेंड करता है कि आपकी एज क्या है, तो एजिंग फैक्टर भी बहुत मैटर करता है ऐसी चीज़ों पे। तो अगर आपकी बहुत ज़्यादा एज नहीं है, आपके बहुत ज़्यादा आइज़ के पास डार्कनेस नहीं है, थोड़ा सा आइज़ के पास एरिया स्किन जो है लूज़ हो गई, आप डेफिनेटली इस क्रीम को ट्राई दे सकते हैं। बहुत ज़्यादा इससे उम्मीद नहीं करें, लेकिन हाँ ये एक अच्छी नरिशिंग अंडर आई क्रीम की तरीके वर्क करती है। इन केस अगर आपके डार्कनेस नहीं है तो भी आप इसको इन्वॉल्व कर सकते हैं कि इन फ्यूचर आपके डार्कनेस ना हो। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा है, पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कोई क्वेश्चन कोई कोई कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। सो गाइस चलो मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के साथ। तब तक रखें आप अपना ख्याल। Take care.